नमस्कार दोस्तों, Gyan Vigyan टीवी पे आपका स्वागत है। दोस्तों, अक्सर आपने बहुत सारे लोगों को अपने पैरों में काला धागा बांधते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आपको मालूम है कि आखिर लोग अपने पैरों में काला धागा बांधते क्यों हैं? दरअसल बहुत सारे लोग अपने पैरों में काले रंग का धागा तो फैशन वश भी बांधते हैं, लेकिन जो लोग धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं उनके पैर में काला धागा बांधने का बहुत महत्व होता है। ऐसे में यदि आपको नहीं मालूम है कि लोग अपने पैरों में काला धागा क्यों बांधते हैं, तो आज हम आपको बताएंगे कि आखिर लोग ऐसा क्यों करते हैं, इसको बांधने के फायदे क्या हैं और काला धागा किस पैर में बांधना चाहिए। वास्तव में काला धागा बांधने के पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। हमारा शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है। ये पंच तत्व हैं पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश। इनसे मिलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है। जब किसी इंसान की बुरी नजर हमें लगती है, तब इन पंच तत्वों से मिलने वाली संबंधित सकारात्मक ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती, इसलिए गले में काला धागा बांधा जाता है। दरअसल कुछ लोग काले धागे में भगवान के लॉकेट भी धारण करते हैं। इसे बेहद शुभ माना जाता है। बुरी नजर से बचने के लिए काले रंग की चीजों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे काला टीका, काला धागा। काला धागा पहनने और काला टीका लगाने की परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। काला रंग नजर लगाने वाले की एकाग्रता को भंग करता है। इसके कारण नकारात्मक ऊर्जा व्यक्ति को प्रभावित नहीं कर पाती। दोस्तों, आपने अक्सर बहुत सारे लोगों को पेट दर्द की शिकायत करते हुए सुना होगा। उनको पेट दर्द की समस्या तब होती है जब उनकी नाभि टहल जाती है और उनके पेट में असहनीय दर्द शुरू हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि दोनों पैरों के अंगूठों में काला धागा बांधने से पेट दर्द की समस्या से मुक्ति मिल सकती है। अक्सर बड़े बुजुर्ग बाएं पैर में काला धागा बांधने की सलाह देते हैं। उनका कहना है कि काले धागे को बाएं पैर में लड़कियां बांधती हैं तो उससे उनके पैर में दर्द नहीं होता। यदि आप दिन भर खड़े होकर काम करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको अपने पैरों में दर्द जरूर महसूस होगा, क्योंकि शरीर भी एक समय के बाद जवाब दे देता है। इसलिए यदि ज्यादा काम करने की वजह से आपको अपने पैरों में दर्द महसूस हो तो आप अपने पैरों में Kaala Dhaaga बांध लें। ऐसा करने से आपके पैरों का दर्द तुरंत चला जाएगा और यह बात शास्त्रों में भी उल्लिखित है। शास्त्रों के अनुसार यदि आप अपने दाएं पैर में मंगलवार के दिन Kaala Dhaaga बांधते हैं तो आपके घर में धन की वर्षा होने लगती है और आपके जीवन से धन की सभी समस्याएं बहुत जल्द दूर हो जाती हैं। इसलिए यदि आपके जीवन में धन संबंधी कोई समस्या चल रही है तो मंगलवार के दिन अपने दाएं पैर में Kaala Dhaaga बांध लें। दोस्तों, शनि दोष से बचने के लिए भी व्यक्ति को काले रंग का धागा पहनना चाहिए, इससे शनि का प्रकोप उस व्यक्ति पर नहीं पड़ता। दोस्तों, अगर कोई जानकारी आपको सही नहीं लगी या आपके पास इससे जुड़ी कोई अन्य जानकारी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल Gyan Vigyan टीवी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।